प्रस्तुत है मेट्रो मिरर NewsDigest 11 अक्टूबर 2023। मध्य प्रदेश विधानसभा निर्वाचन के लिए 17 नवंबर को होगा मतदान। निर्वाचन की घोषणा के साथ ही लागू हुई आदर्श आचार संहिता। प्रदेश में आदर्श आचार संहिता का सख्ती से होगा पालन, मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी। बसपा ने 26 प्रत्याशियों की तीसरी सूची जारी की। पथरिया से विधायक रामबाई को दोबारा बनाया उम्मीदवार। मध्य प्रदेश विधानसभा चुनाव की तारीखों के ऐलान के बाद बहुजन समाज पार्टी ने 26 प्रत्याशियों की तीसरी सूची जारी कर दी है। इस सूची में पथरिया से विधायक रामबाई सिंह को टिकट दिया गया है। सीहोर से भाजपा ने एक बार फिर सुदेश राय को दिया टिकट, समर्थकों में खुशी की लहर, मनाया जश्न। सीहोर विधानसभा क्षेत्र से भाजपा ने सुरेश राय का अपना प्रत्याशी घोषित किया है। सोमवार को चौथी लिस्ट में उनका नाम आने के बाद भाजपा समर्थकों ने जमकर जश्न मनाया और तीसरी बार उनके विधायक बनने की उम्मीद जताई। ग्वालियर में दो मंत्रियों प्रद्युम्न सिंह और भारत सिंह को टिकट, समर्थकों ने मनाया जश्न। ढाई साल की मासूम का लीवर फेल, दवा का ओवरडोज देने वाले डॉक्टर पर केस दर्ज। मध्य प्रदेश के राजगढ़ में दवा ओवरडोज देने से ढाई साल की बच्ची का लीवर फेल होने का मामला सामने आया है। परिजनों की शिकायत पर सरकारी डॉक्टर पर केस दर्ज किया गया है। सुधर जाओ एसपी कलेक्टर, सरकार आने पर थाने में उल्टा लटका दूंगा, कांग्रेस नेता के बिगड़े बोल। कांग्रेस के नेता फूल सिंह बैरिया ने बिगड़े बोल फिर सामने आए हैं। उन्होंने भिंड में अटेर के मंच पे प्रदेश के एसपी कलेक्टर को चेतावनी दी है कि जनता पर अत्याचार करने वाले अधिकारी सुधर जाएं, नहीं तो थाने में उल्टा लटका देंगे। अनुमति का पेच फंसते ही संजय शुक्ला ने जया किशोरी की कथा की निरस्त। आदर्श आचार संहिता लगते ही सड़कों पर उतरा प्रशासनिक अमला, राजनीतिक बैनर पोस्टर हटाए। डिप्टी कलेक्टर निशा बांगरे और पुलिस में हुई झड़प, कपड़े फटे, जेल में कर रही भूख हड़ताल। भाजपा की चौथी सूची पर कमलनाथ का बड़ा हमला, बोले लड़ाई से पहले भाजपा ने हार मान ली। ऐसी ही डेली अपडेट के लिए देखते रहिए NewsDigest metromirror.com.